नमस्ते दोस्तों 30 दिन पहले मैंने airlayering से कुछ पौधे तैयार किए थे।
ये स्टार फ्रूट का है, कलम बनाया गया था, इसमें भी रूट्स डेवलप हो चुका है।
आइए देखते हैं इसकी जड़ कितनी विकसित हुई है। यह कमरक का पौधा है और एक अमरूद के पौधे में मैंने यह प्रक्रिया दोहराया था।
ये पौधा तैयार हो जाएगा।
आप देख सकते हैं इसकी जड़ कितनी विकसित हो चुकी है। यह बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है।
हम्म।
इसमें मैंने कोकोपीट का प्रयोग किया है। यही प्रक्रिया मैं अमरूद के पौधे में दोहराई थी। इसको आप एक शार्प टूल की मदद से कट कर लेंगे और आप देख सकते हैं, इसकी कुछ टहनियाँ रह गई हैं।
ताइवान पिंक का पौधा है, इसको मैंने लेयरिंग किया था, अभी इसमें डेवलप हो चुका है, अभी मैं इसको लगाऊँगा पौधा।
इसको हम काट कर हटा देंगे। यह ताइवान पिंक का पौधा है और इसकी जड़ बहुत अच्छी तरह से विकसित हो चुकी है। यह तीन ग्रो बैग है जो मैंने पहले से तैयार कर रखा है।
हेलो, ये आज मैं airlayering से तैयार किया हुआ पौधा बनाया है।
अब इसमें हम इन पौधों को लगाएँगे। यह मेरा दो अमरूद का पौधा है और एक starfruit का।
ये दो गुआवा का है, ये थाई वन के जी गुआवा है और ये एक starfruit का मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई ये मैं इसको खोल के दिखा
ग्रो बैग से प्लास्टिक को निकालते वक्त सावधानी बरतनी चाहिए। पहले से इस पर बंधी हुई रस्सी को हम आहिस्ता से निकालेंगे, उसके बाद प्लास्टिक को धीरे धीरे हटाएँगे ताकि जड़ टूटे नहीं।
ये देखिए, इसमें रूट्स काफ़ी अच्छी तरह से डेवलप हो चुका है।
हम इसको आराम से पहले से तैयार ग्रो बैग में लगा देंगे।
इसको मैं
इस तरह से हम दूसरे तैयार पौधे को भी खोलेंगे और बैग में लगाएँगे।
Same process with second guava,
इसकी जड़ बहुत नाजुक होती है, इसलिए प्लास्टिक निकालते वक्त हम सावधानी से निकाल लेंगे।
This one is Thai one K G guava.
एक बार अच्छे से प्लास्टिक निकल जाए तो हम इसको ग्रो बैग में लगाकर धीरे धीरे इसमें मिट्टी डाल दें।
Taiwan pink guava.
Taiwan pink is something different. This one is Taiwan pink.
Oh, roots have developed.
आजकल तीन तरह से पौधे तैयार किए जाते हैं।
ये देखिए गाइस,
पहले रूट स्टॉक, दूसरा ग्राफ्टिंग और तीसरा कलम से तैयार पौधे। ऐसे देखा जाए तो रूट स्टॉक से तैयार पौधे सबसे कम समय में फल देते हैं।
मेरे पापा सेम प्रोसेस में starfruit के साथ कर रहे हैं।
दूसरे नंबर पर आता है ग्राफ्टिंग से तैयार पौधे, यह भी बहुत जल्दी फल देते हैं। तीसरे नंबर पर आता है कलम से तैयार पौधे, इसकी भी देखरेख अच्छी हो तो यह भी जल्दी फल देता है।
लाइक एंड कमेंट प्लीज।
अब आप सोच रहे होंगे कि मैं रूट स्टॉक और ग्राफ्टिंग से पौधे तैयार क्यों नहीं किया। इसके लिए आपको एक अच्छा अनुभव और एक्सपर्ट होना आवश्यक है।
देखिए, इसका रूट्स बहुत अच्छे
ये देखिए इसका रूट्स।
डेवलप हो चुका है, इसमें फ्लावर भी आया हुआ है। अब इसको हम लोग रिपॉट करेंगे इसमें।
इस तरह से पहले से तैयार ग्रो बैग में हम इस पौधे को रिपॉट करेंगे और इसको धीरे धीरे मिट्टी से भर देंगे और हल्का पानी डाल देंगे।
Mud. This is soil and
कलम से पौधे तैयार करने की यह सबसे आसान प्रक्रिया है।
grow bag.
आप भी अपने घर पर इस तरह के पौधे तैयार
Thank you.
इसको मैंने कट कर लिया।
करके लगा सकते हैं।
अब इसको ये ग्रो बैग जो पहले से मैंने तैयार कर रखा था, इसमें इसको कर देंगे।